अगर आपके smart tv के अंदर कोई भी apps like Amazon Prime Video, YouTube, Netflix, other apps आपकी वर्क नहीं कर रही है तो आपको कैसे उसका सॉल्यूशन लेना है उसके बारे में मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो देखिए, मेरे smart tv के अंदर youtube यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है। जब भी मैं youtube की ऐप को यहाँ पे ओपन करता हूँ तो ऑटोमेटिकली मैं एग्जिट कर जाता हूँ बाहर। बहुत से रीज़न आते हैं, youtube क्या है, ऐप आपकी ओपन हो जाती है लेकिन वो कनेक्ट नहीं होता, कुछ भी रीज़न हो सकते हैं आपके। तो मेरा जो है रीज़न है यहाँ पे, मैं जैसे youtube ऐप को ओपन कर रहा हूँ और ये यहाँ पे मेरा ओपन नहीं हो रहा है, बार बार ये एग्जिट कर जा रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको कई तरीके से दिखा रहा हूँ, हर तरीके से डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मैं ओपन करके दिखा देता हूँ यहाँ पे। और ये ऐप बाहर अपना आप ही एग्जिट कर जाता है, यानी एंटर नहीं करता है, यानी youtube मेरे यहाँ पे वर्क नहीं कर रहा है। ये इशू मेरा तब आया है जब मैंने अपने smart tv को अपडेट किया है, उसके बाद ही ये इशू मेरा आना स्टार्ट हो गया है। तो इस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए आपको youtube पर काफ़ी सारी वीडियो मिल जाएंगी कि कैसे आप किसी ऐप को, अगर आपकी वर्किंग नहीं है तो कैसे आपको उसको वर्क में लाना है। बहुत सारी वीडियो आपको देखने की मिल जाएगी। उन वीडियो में आपको बताया जाएगा, या तो आप जो आपकी ऐप है जो वर्क नहीं कर रही है उसको अपडेट कीजिए, अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल कीजिए दोबारा, वर्क वर्क कर जाएगी, या फिर आप उसके जो डेटा है क्लियर कैचे या डेटा को आप यहाँ पे क्लियर कर लीजिएगा। साथ में बोलेंगे कि आपको अपने smart tv को अपडेट कर लीजिए। बहुत सारे आपको सोल्यूशन देंगे। अगर आपका वो सोल्यूशन नहीं हो रहा है उनसे भी, तो आपको क्या करना है। तो देखिए, मेरे यहाँ पे जो youtube मेरे यहाँ पे सारे सोल्यूशन मैंने करके देख लिए हैं। मैंने अपना क्लियर कर लिया है डेटा, ऐप को इंस्टॉल करके दोबारा इंस्टॉल कर लिया है, सारे सॉल्यूशन मैंने यहाँ पे करके देख लिए हैं, लेकिन मेरी फिर भी सेम प्रॉब्लम आ रही है, यहाँ पे youtube मेरा वर्क नहीं कर रहा है। तो इस केस में मुझे करना क्या होगा, इस केस में मैंने लास्ट सॉल्यूशन जो आता है वो आता है रिकवरी मोड। तो हमें अपने smart tv को यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट करना है, जैसे हम अपने मोबाइल को करते हैं। तो सेम तरीके से smart tv के अंदर भी सिस्टम रिकवरी का मोड हमें मिल जाएगा। तो फैक्ट्री रीसेट करने के लिए हमें सिस्टम रिकवरी के ऑप्शन को ऑन करना है। तो देखिए, यहाँ पे आपका जो सिस्टम है, आपका smart tv है, उसमें आपको सेटिंग के ऑप्शन में जाना है। सेटिंग ऑप्शन में जाने के बाद देखिए आपका जो डिफरेंट ब्रांड होगा उसमें डिफरेंट ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ पे मेरे पास बूस्ट कंपनी का मेरा यहाँ smart tv है, इसमें मुझे अपने सेटिंग के अंदर जाना है। सेटिंग के अंदर देखिए आपको सर्च कर लेना है, बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो आपको डिफरेंट ब्रांड में डिफरेंट तरीके से आपको ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ पे जो बूस्ट कंपनी के अंदर मुझे अपना यहाँ पे रिकवरी मोड का ऑप्शन मिलेगा, वो मिलेगा कॉमन के अंदर। थर्ड ऑप्शन मिलता है सिस्टम रिकवरी। इस ऑप्शन को कंफर्म कर लेना है। कंफर्म करते ही फैक्ट्री डेटा रीसेट स्टार्ट हो जाएगा प्रोसेस हमारा, और रिकवरी मोड हमारे यहाँ पे ऑन हो जाएगी। यदि प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो जाएगा तो जल्दी से मैं वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर लेता हूँ, और जब तक वेट करता हूँ तब तक मेरा रिकवरी कंप्लीट होती है।
तो देखिए दोस्तों, रिकवरी हमारी कंप्लीट हो चुकी है और अब मैं अब होम पेज आ चुका हूँ। अब जो मेरा इशू आ रहा था, youtube मेरी बार बार यहाँ पे एग्जिट हो जा रही थी ऐप ओपन करने के बाद, उस इशू को मैं यहाँ पे देख लेता हूँ कि वो इशू मेरे यहाँ पे सोल्व हुआ है नहीं हुआ है। तो ऐप्स के अंदर जाने के बाद मैं youtube ऐप्स को यहाँ पे ओपन करता हूँ और देखिए जो मेरी पहले एग्जिट हो रही थी यहाँ पे youtube मेरी वर्क कर गई है। यानी जो प्रॉब्लम अगर आपको सेम तरीके से किसी अदर ऐप्स में आए, वो बार बार एग्जिस्ट करे, तो आप सेम तरीके से आप रिकवरी मोड चला सकते हैं और आपको आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको आज की वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे फर्स्ट टाइम चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.